इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप Photoshop में इस तरह का टेक्स्ट डिज़ाइन आप कैसे कर सकते हैं। तो चलिए अपने टॉपिक की ओर बढ़ते हैं। तो सबसे पहले आप Photoshop ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद आप एक पेज बना लीजिए, जो कि पेज का साइज़ आप देख सकते हैं। उसके बाद पेज का साइज़ आ जाने के बाद आपको क्या करना है, लेयर पैनल को शो करवा लेना है। और इस लेयर पे डबल क्लिक कीजिए, ओके कीजिए, फिर डबल क्लिक कीजिए। उसके बाद यहाँ से आपको जाना है ग्रेडियंट ओवरले, और यहाँ से लीनियर है तो रेडियल कर लेना है, और यहाँ से रिवर्स। उसके बाद यहाँ से कलर पे आपको सिलेक्ट करना है और इसमें कुछ ऐसे कलर आप अपने अनुसार मेंटेन कर सकते हैं। ठीक है, ये देखिए ऐसा कुछ कलर आपको फिल करवा लेना है और ये हमारे पास बैकग्राउंड रेडी हो गया। अब आप जो भी टाइप करना चाहें वो आप टाइप कर सकते हैं। तो हम यहाँ से ये टाइप कर दिए रिट्रो, उसके बाद ये टेक्स्ट का डिज़ाइन का नाम है। उसके बाद हम यहाँ से इसको टेक्स्ट जैसे पेज के अनुसार इसको हम बड़ा छोटा कर सकते हैं। कंट्रोल ए करेंगे और इसको सेंटर में अलाइन कर लेंगे। तो ये हमारे पास टेक्स्ट बन के रेडी हो गया। अब क्या करना है, आपको इसको डबल कॉपी बनाना है कंट्रोल जे करके। ठीक है, कंट्रोल जे करके डबल कॉपी बना लेना है। फिर आपको ट्रांसफॉर्म करना है टेक्स्ट को, और जिस तरह का आप मोशन देना चाहें वो आप थ्री डी मोशन इफेक्ट लगा सकते हैं। तो जैसे कि मैं कीबोर्ड में एक बार अप एरो करूँगा और एक बार डाउन एरो, तो थ्री डी जो शेप बनेगा वो नीचे की तरफ बनेगा। अगर आप ऊपर की तरफ बनाना चाहें तो इसको आपको अप एरो की प्रेस करना होगा और लेफ्ट सॉरी राइट एरो की प्रेस करना होगा। तो ये आपका इफेक्ट ऐसा दिखेगा। हम यहाँ से क्या करते हैं, फिर से कंट्रोल जे करेंगे, कंट्रोल टी करेंगे, एक बार बॉटम वाला एरो की, उसके बाद राइट वाला एरो की, उसके बाद इंटर करना है। और एक Photoshop में शॉर्टकट की है alt control shift, alt control shift की को होल्ड करके रखना है और टी को दबाना है, छोड़ना है, दबाना है, छोड़ना है, तो ये आपका इफेक्ट बनता जाएगा। ठीक है, ये आप देख सकते हैं। जितने भी शेप आप बनाना चाहें वो आप बना सकते हैं। तो मैंने इतने सारे कॉपी बना लिए और सभी को हम सिलेक्ट करेंगे और इसको हम सेंटर में यहाँ पेज में रख लेंगे। ठीक है, अब देखिए क्या करना है इसमें, ये सभी जो जितने भी लेयर हैं, एक नीचे लेयर छोड़ के और एक ऊपर लेयर छोड़ के आपको क्या करना है, ग्रुप में इसको ऐड कर लीजिए, जिससे क्या होगा कि अच्छा रहेगा। और यहाँ से आपको क्या करना है, बीच वाले जो लेयर है ये सब, तो ऊपर वाले लेयर को हाइड करवा लीजिए और इस लेयर पे कोई सा भी एक लेयर पे क्लिक कीजिए और यहाँ से आपको क्या करना है, विबल एंड इम्बोस को यहाँ चेक कर लेना है और यहाँ से कलर ओवरले, कलर ओवरले और जो भी कलर आप करना चाहें वो आप कर सकते हैं। तो मैं यहाँ से ये जो पिंक कलर है इसको हम कलर सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। यहाँ से ये वाला कलर थोड़ा हम लाइट रखेंगे, उसके बाद ओके करेंगे। अब ये हमारे पास जितने भी लेयर है ये सभी पे हमें अप्लाई करना है ये लेयर स्टाइल। तो हम एक एक करके नहीं करेंगे, तो हम क्या करेंगे, यहाँ से इस वाले लेयर पे राइट क्लिक करेंगे जिस पे हम लेयर स्टाइल लगाए हैं। उसके बाद यहाँ से कॉपी लेयर स्टाइल और जितने भी लेयर है वो सभी को शिफ्ट की को होल्ड करना है और सिलेक्ट करना है और किसी भी लेयर पे राइट क्लिक कीजिए और यहाँ से पेस्ट लेयर स्टाइल। तो ये आप देख सकते हैं इफेक्ट कुछ ऐसा लगेगा। तो ये हमारा फाइनल हो गया, ये हमारा सेंटर का जो थ्री डी शैडो था उसका काम हो गया। अब जो नीचे वाला जो लेयर है इस पे हम क्या करेंगे, राइट क्लिक करेंगे और यहाँ से कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट। उसके बाद आपको जाना है यहाँ से फिल्टर मेनू और ब्लर और यहाँ से मोशन ब्लर, इस पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ से 25 डिग्री पे रख लेना है और यहाँ से आपको 100 पिक्सल में डिस्टेंस, आप डिस्टेंस बढ़ाना चाहें तो बढ़ा घटा के चेक कर सकते हैं। यहाँ से जैसे मैं 80 देता हूँ तो इतना इफेक्ट दिखेगा। उसके बाद ओके करेंगे तो ये हमारा ये भी फाइनल हो गया। अब जो सबसे लास्ट है ऊपर है तो इसमें हम डिजाइन करेंगे। तो यहाँ से देखिए इस वाले लेयर पे हम डबल क्लिक करेंगे और इसमें स्ट्रोक अप्लाई करेंगे और यहाँ से हम वाइट सेलेक्ट कर लेते हैं और स्ट्रोक आप यहाँ से थ्री है तो फाइव कर लीजिए या फिर फोर कर लीजिए। और उसके बाद यहाँ से सेंटर कर, सॉरी सेंटर यहाँ ये सेंटर कर लीजिए, ठीक रहेगा। उसके बाद ओके, या फिर आप इनसाइड भी देख लीजिए करके जो भी अच्छा लगे उसको आपको सिलेक्ट करना है। और यहाँ से फाइव पिक्सल, उसके बाद हम यहाँ से कलर सिलेक्ट करेंगे। जैसे कलर ओवरले में कलर को हम सिलेक्ट करेंगे, सॉरी यहाँ से। और एक और चीज़ है मेरे दोस्त, यहाँ से हम क्या करते हैं इसको ओके कर लेते हैं, एक पैटर्न बनाएंगे। तो पैटर्न बनाने के लिए हम कंट्रोल एन करेंगे और यहाँ से थ्री पिक्सल और यहाँ से हम थ्री पिक्सल देंगे और यहाँ से सिक्स पिक्सल, उसके बाद ओके करेंगे। तो ये काफ़ी छोटा पेज है तो इसको हम जूम करेंगे और यहाँ से क्या करेंगे, रेक्टेंगल मार्कर टूल को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ से हम सिलेक्शन बनाएंगे और फोरग्राउंड में ब्लैक कलर को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ से ये अल्ट के साथ बैक स्पेस प्रेस करेंगे तो ये हो जाएगा इसमें फिल।
कंट्रोल डी करेंगे यानी डी सिलेक्टेड, उसके बाद एडिट मेनू में जाएंगे और डिफाइन पैटर्न और पैटर्न का नेम देंगे, उसके बाद ओके करेंगे तो ये पैटर्न बन गया। अब क्या करना है, फिर से आपको डबल क्लिक करना है इस लेयर पे और यहाँ से आपको क्या करना है, पैटर्न सेलेक्ट करना है। इससे पहले आपको यहाँ टाइप टूल को सिलेक्ट करना है और इसमें आप कलर फिल कर लीजिए, जैसे कि मैं ये कलर फिल कर लेता हूँ। फिर हम इस पर डबल क्लिक करेंगे और उसके बाद हम यहाँ से आ, क्या करेंगे, यहाँ पैटर्न में जाएंगे, पैटर्न पे सिलेक्ट करेंगे और जो पैटर्न आप बनाएंगे वो यहाँ सेलेक्ट होगा। उसके बाद आप यहाँ से इसका ऑपेसिटी कम कर लीजिए, यहाँ से आप देख सकते हैं टेन परसेंट देख लीजिए या फिर ट्वेल्व, अपने अनुसार इसको रखिए। उसके बाद यहाँ से इनर शैडो, यहाँ से शैडो में क्या करना है आपको बढ़ा लेना है कुछ डिस्टेंस, तो ये आप देख सकते हैं। और यहाँ से आपको मल्टीप्लाई है तो इसमें काफ़ी सारे ऑप्शन हैं, तो हम यहाँ से लीनियर बर्न करके देखते हैं तो ये कुछ अच्छा इफेक्ट आएगा। उसके बाद इनर ग्लो पे भी क्लिक कर लीजिए और इसके लिए स्क्रीन है तो यहाँ से लीनियर बर्न कर लीजिए, ठीक है। उसके बाद कलर आप यहाँ से पिक कर लीजिए जो कलर ये है। उसके बाद यहाँ से आपको क्या करना है, साइज बढ़ाना है, तो साइज बढ़ाएंगे तो आप इफेक्ट देख सकते हैं। और उसके बाद ड्रॉप शैडो लगा लीजिए, तो शैडो लगाएंगे तो ये भी आप इफेक्ट देख सकते हैं। हल्का लगाएंगे हम और यहाँ से डिस्टेंस थोड़ा और ऑपेसिटी हम कम कर लेंगे, तो ये इस तरह से ये अच्छे से डिज़ाइन बना सकते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी टॉपिक के साथ।